अपने नए साल पर लोग होटल, पब, क्लब और रिसोर्ट में जाते हैं और अपना न्यू ईयर मनाते हैं, लेकिन होटल, पब, बार, रिसोर्ट और क्लब में इस बार हमेशा की तरह देर रात तक नए साल का जश्न नहीं मनाया जा सकेगा। सहायक आबकारी आयुक्त द्वारा सभी 150 F L two, F L three hotel, club, resort और पब और बार को लेकर सख्त आदेश जारी कर दिए गए हैं। इसके तहत ये प्रतिष्ठान 12 बजे तक ही खुले रहेंगे और शराब परोसी जा सकेगी और इसके बाद ये बंद हो जाएंगे। आदेश का उल्लंघन पाए जाने पर संबंधित का लाइसेंस निरस्त कर दिया जाएगा और इस आदेश के उक्त प्रतिष्ठानों के संचालकों की परेशानी बढ़ गई है, क्योंकि नए साल के जश्न के लिए दो तीन महीने पहले से होटल, पब, क्लब और रिसोर्ट में सेलिब्रिटी से लेकर प्रोडक्शन हाउस, साउंड सेटअप और अन्य वेंडरों को लाखों रुपए एडवांस देकर बुक कर लिया जाता है और ऐसे में रात 12 बजे बंद के फरमान के चलते लाखों रुपए का नुकसान होने की आशंका जताई जा रही है। शहर के होटल, पब, बार आदि में तय समय के बाद हो रही शराबखोरी का मुद्दा समय समय पर उठता रहता है, लेकिन आमतौर पर हर साल नए साल के जश्न की रात होने वाले ये आयोजन प्रशासन द्वारा निर्धारित समय के बाद चलते रहते हैं और प्रशासन के नियमों का खुलेआम उल्लंघन किया जाता है। होटल, पब, बार, रिसोर्ट आदि में देर रात तक तेज आवाज में बजने वाले डीजे और शराब के नशे में होने वाले हुड़दंग से क्षेत्र के रहवासियों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है और आयोजन को लेकर इन प्रतिष्ठानों की ओर से इस बार लोगों का रुझान कम होता दिख रहा है। ऐसे में जो आयोजक इस जश्न पर होने वाले खर्च की भरपाई को लेकर परेशान हैं, उनके लिए एक और परेशानी खड़ी हो गई है। पिछले साल इकतीस दिसंबर की रात मनाए गए नए साल के जश्न के नाम पर शहर के बड़े होटलों, पब, क्लब और रिसोर्ट में 20 करोड़ रुपए से अधिक खर्च किए गए थे, लेकिन इस बार निकले नियम की वजह से ये सब नहीं हो पाएगा और जश्न महज रात 12 बजे तक ही किया जा सकेगा। पश्चिमी देशों के हिसाब से इंदौर में भी नए साल का जश्न मनाने की परंपरा तेजी से जगह लेती जा रही है और इससे ही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आबकारी विभाग के आंकड़े के अनुसार 8 करोड़ की शराब बिकी। इंदौरियों ने पिछले थर्टी फर्स्ट की रात को 8 करोड़ रुपए की शराब पी और ये आंकड़ा सामान्य से दो गुना अधिक है। हालांकि इस साल आबकारी ने इस पर शिकंजा कस दिया है और अब ये आंकड़ा कुछ कम होने के आसार दिखाई दे रहे हैं। 12 बजे बाद अगर होटल, पब या बार या कोई भी रिसोर्ट या क्लब परिसर खुले दिखे तो उन पर कार्रवाई की जाएगी और तुरंत ही लाइसेंस निरस्त कर दिया जाएगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.